Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ठंडियों का मौसम चल रहा है। इस मौसम में आप अपनी तासीर को गर्म रखने के लिए आपके लिए एक बहुत ही आवश्यक और बहुत ही स्वादिष्ट ऐसी चीज़ के बारे में जानकारी देने चल रहा हूँ, जिसको अगर आप बना लेंगे तो ठंडियों से तो बचे ही रहेंगे और भी बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिनसे जो है आप इससे छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आपने सुना होगा, फ्लैक्स का नाम सुना होगा, जिसे कहते हैं अलसी। तो अलसी एक ऐसी चीज़ है जो ठंडियों के लिए एक रामबाण औषधि का काम करती है, आपको ठंडियों से छुटकारा दिलाती है तथा विभिन्न प्रकार के रोगों से आपको बचाती है। तो आज अपनी इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने चल रहा हूं कि आप अलसी का लड्डू कैसे बनाएंगे। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, अलसी जो है, जो हमारे भारत में खूब होती है, आप बाजार में इसे बड़े ही आराम से इसे खरीदा जा सकता है। तो साफ सुथरी जो है अलसी लेकर के दोस्तों सबसे पहले इंग्रेडिएंट के बारे में समझ लीजिए कि उसमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। तो आजकल जो है मार्केट में अलसी का जो आटा है, अर्थात जो फ्लैक्स जो है फ्लोर है, वो भी मिलता है, या आप अपने घर में ला करके अलसी को अपने खलबट्टे में भी जो है आप बारीक कूट कूट सकते हैं जो है, ठीक है। अलसी जो है बहुत ही फायदेमंद औषधि है दोस्तों। तो इसमें जो है कौन-कौन सी चीज़ें पड़ेंगी आप देख पा रहे हैं, अलसी का कूटा हुआ आटा। दूसरी जो इसमें सबसे पौष्टिक चीज़ है वो है दोस्तों, यहाँ पर आप देख रहे हैं बबूल का गोंद। बबूल का गोंद जो है बहुत ही पौष्टिक गुणों से भरपूर होता है और यह मार्केट में आपको आसानी से मिलेगा। बबूल के गोंद को जो है क्या करेंगे, इसे हम जो है तेल में छान लेंगे। छानने पर बिल्कुल ये फूल जाता है, लावे की तरह बन जाता है। और उसके बाद फिर इसे आपको क्या करना है कि खलबट्टे में जो है बारीक कूट लेना है, ताकि दांतों के नीचे जो है ये किटके ना। बहुत ही औषधीय गुणों से युक्त होता है ये बबूल का जो हमारा जो गोंद है, ये बहुत ही फायदेमंद होता है। तो ये रहा दोस्तों इसका जो है दूसरा इंग्रेडिएंट। इतना ध्यान रहना चाहिए कि बबूल के गोंद को छानते समय या पूरी तरह से जो है फूल जाए और थोड़ी-थोड़ी मात्रा में इसे छानना चाहिए, नहीं तो आपस में एक दूसरे से पिचक जाता है, चिपक जाता है। और उसके बाद फिर इसे जो है अच्छी तरीके से जो है बारीक कूट लेना चाहिए। यह बहुत ही पौष्टिक चीज़ होता है। फिर उसके बाद अलसी के लड्डू में आप डाल सकते हैं जिंजर पाउडर, यानी अदरक का जो है बारीक पाउडर पिसा हुआ, ये भी मार्केट में मिल सकता है। आप सूखी अदरक यानी कि सौंठ जिसे कहते हैं उसे ला करके आप उसे अपने घर में भी पीस सकते हैं, छोटे टुकड़े करके आप उसे मिक्सी में पीस सकते हैं। अदरक का जो टुकड़ा है यह बहुत ही फायदेमंद है और ये बहुत ही जो है स्वास्थ्यवर्धक गुणों से जो है युक्त है और आप ठंडियों के लिए रामबाण है। फिर उसके बाद आता है दोस्तों आपकी चिर परिचित जो है, जिसे आप कहते हैं जो है हल्दी, जो जो है टर्मरिक पाउडर है, ये हमारे शरीर में टूटी फूटी कोशिकाओं को सही करता है, ठीक है। हमारे शरीर में टूटी फूटी कोशिकाओं, हड्डियों और बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है ये एक रामबाण औषधि का काम करता है। जो हमारा टर्मरिक पाउडर है हमारे लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होता है। तो दोस्तों जब आप अलसी का जो है लड्डू बनाएं तो उसमें आप जो है कच्ची हल्दी का जो ये पाउडर है वो आप ज़रूर रखें, उससे आपका जो है लड्डू कलरफुल तो बनता ही बनता है, साथ में ये बहुत ही जो स्वास्थ्यवर्धक गुणों से जो है युक्त रहता है।
फिर उसके बाद आता है दोस्तों सबसे मेन चीज़ आपका जो है, जिसे कहते हैं आप जैगरी या गुड़ कहते हैं। जैगरी पाउडर भी आजकल बाजार में उपलब्ध है, बंद पैकेट में अच्छी क्वालिटी का जैगरी पाउडर उपलब्ध है। अगर आप चाहें तो आप अपने घर में भी ला करके जो है गुड़ की भेलियों को जो है खलबट्टे में आप उसे कूट सकते हैं और उसे पाउडर का रूप में जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जानते हैं कि गुड़ जो है वो गन्ना से बनता है और ये ठंडियों में जो है सर्दी के लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली चीज़ है। तो आप अपने लड्डू में डाल सकते हैं जो है जैगरी पाउडर। चीनी की जगह पर आप गुड़ का इस्तेमाल करेंगे तो वह ज़्यादा ही फायदेमंद होता होगा। फिर अगला पॉइंट आता है दोस्तों, आप जो है थोड़ा इसमें आप बेसन भी डाल सकते हैं। जब आप बेसन डाल देंगे तो जो अलसी का जो तीखापन है वो दूर हो जाएगा। बेसन में आप डाल सकते हैं जैसे कि आपका चना है, चना हो गया, मसूर हो गया, मूंग हो गया, राजमा हो गया और आपका जो है सोयाबीन है। इन सभी चीज़ों को जो है समान मात्रा में लेकर के जो है बेसन आप जो है पिसा सकते हैं और उसके बाद आप इसे घी में अच्छी तरीके से जो है आप इसे भून लीजिएगा। ठीक है, घी में जब भून लेंगे, भूनने के बाद जब आपका ये बेसन पूरी तरह से देसी घी में भूनिएगा, लाल हो जाए, तभी आप इसका जो है इस्तेमाल करिएगा। फिर उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो सबसे आकर्षक चीज़ होती है इसमें, वो हमारा आता है ड्राई फ्रूट्स। आप जानते हैं दोस्तों कि बाजार में तरह-तरह के जो है कलरफुल जो है ड्राई फ्रूट्स जो है आपको प्राप्त होते हैं और ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं विभिन्न प्रकार के जो है कैल्शियम, फास्फोरस, प्रोटीन, तरह-तरह के जो है रसायनों से भरपूर होते हैं। जब आप अपने लड्डू में जो है ड्राई फ्रूट्स को डालेंगे तो आपके लड्डू का स्वाद तो बढ़ ही जाता है, साथ में जो है आपका शारीरिक स्वास्थ्य भी दुगना तेजी से बढ़ता है और आपको विभिन्न प्रकार की जो बीमारियाँ हैं, शरीर में जो पोषण से होने वाली कमियाँ हैं, उन चीज़ों से दूर करने के लिए हमें ड्राई फ्रूट्स डालने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। तो दोस्तों, लड्डू का सबसे मेन इंग्रेडिएंट होता है आपका ड्राई फ्रूट्स। जितना आप ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स आप उसमें डालेंगे उतना ही ज़्यादा जो है पौष्टिक आपका जो है ये लड्डू बनेगा। फिर उसके बाद इन सब चीज़ों को जो है भूनने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो है देसी घी का। अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप शुद्ध सरसों का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप देसी घी का इस्तेमाल करते हैं तो आपका जो लड्डू होगा वो बहुत ही लाजवाब बनेगा। पहले सारी चीज़ों को जो है देसी घी में बढ़िया सा जो है भून लीजिएगा, लाल कर लीजिएगा, ताकि सारी चीज़ें जो है बिल्कुल बढ़िया से कुरकुरी हो जाएं। क्योंकि देसी घी में ही भूनेंगे तो अच्छा सा स्वाद आएगा और आप जानते हैं कि देसी घी तो हर जगह पसंद किया जाने वाली चीज़ है और स्वास्थ्य वर्धक भी होता है जो है, और यह विभिन्न प्रकार की बीमारियों से लड़ने में जो है आपकी मदद भी करता है। तो देसी घी का इस्तेमाल करना है और जब सारी चीज़ें आपकी तैयार हो जाएं तो मिक्सचर को एक बड़े बर्तन में रख करके मिक्स कीजिएगा और उसमें घी डालिएगा। डालने के बाद, मिक्स करने के बाद आप एक सुंदर सा प्यारा सा लड्डू बना सकते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। मेरे मुंह में तो पानी आ रहा है। देखिए कितना अच्छा आकर्षक लड्डू बना हुआ है ये अलसी का लड्डू। तो इस तरह से दोस्तों आप ठंडी के मौसम में अलसी का लड्डू बनाइए। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि आखिर इसके फायदे क्या हैं, अलसी के लड्डू खाने से क्या-क्या चीज़ें, कौन-कौन सी बीमारियां दूर होती हैं और किन-किन चीज़ों से जो है आपको बचाता है ये अलसी का लड्डू।
तो दोस्तों, अलसी का ये जो लड्डू है, फ्लैक्स का जो लड्डू है, वो सर्दियों के मौसम में सर्दी जुकाम, जोड़ों में दर्द के अलावा कई बीमारियों का खतरा बढ़ जाता है। जैसा कि आप जानते हैं, ठंडियों में ये सब बीमारियाँ बढ़ जाती हैं, लेकिन इस मौसम में गर्म तासीर की चीज़ों का सेवन करके आप खुद को बीमारियों से बचा सकते हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं, ठीक है, अलसी के गर्मा-गर्म लड्डू के फायदों के बारे में, जिसका सेवन करने से इतनी ताकत मिलती है कि सर्दियों में होने वाली कई बीमारियाँ पल भर में गायब हो सकती हैं। दोस्तों, आपको पता है कि अलसी का लड्डू जो है ये प्राचीन काल से हमारे घर की महिलाएँ बनाते आ रही हैं। जब भी उनका डिलीवरी होता था जो है, जब भी महिलाएँ कमज़ोर होती थी तो वो अलसी का लड्डू जो है बनाया करती थी और जो है उसे खाया करती थी। लेकिन दोस्तों, उस समय इतनी इंग्रेडिएंट जो है इतनी अच्छी मात्रा में जो है मौजूद नहीं थे, लेकिन आज आपके पास सारी चीज़ें मौजूद है, तो क्यों ना आप अलसी का लड्डू बनाएँ और खाएँ। तो दोस्तों, अलसी का लड्डू आपकी सेहत के लिए काफ़ी फायदेमंद है, क्योंकि अलसी के छोटे-छोटे बीजों में आपकी सेहत के बड़े-बड़े राज छुपे हुए हैं। अलसी में मौजूद घुलनशील फाइबर प्राकृतिक रूप से आपके शरीर में कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित कर रक्त के प्रवाह को बेहतर बनाता है, जिससे हार्ट अटैक का खतरा ना के बराबर हो जाता है। दोस्तों, अलसी आपके शरीर के भीतर मौजूद अतिरिक्त फैट को कम करती है, जिससे शरीर का वजन नियंत्रित होता है। दोस्तों, अलसी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल्स बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करते हैं, अर्थात आप जवान दिख सकते हैं, जिससे चेहरे पर असमय झुर्रियाँ नहीं पड़ती हैं। अगर आपके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ी हैं तो आप जरूर जो है अलसी का सेवन करिए, अलसी के लड्डू बनाइए और आपकी जो त्वचा है लंबे समय तक स्वस्थ व जवां नजर आती है। अलसी में अल्फा लाइनोइक एसिड पाया जाता है, जो अर्थराइटिस, अस्थमा, डायबिटीज और कैंसर से लड़ने में आपकी मदद करता है। सीमित मात्रा में अलसी का सेवन खून में शुगर के स्तर को नियंत्रित करता है, जिससे शरीर के आंतरिक भाग स्वस्थ रहते हैं और बेहतर तरीके से काम करते हैं। आपको पता है कि मछली में ओमेगा थ्री भरपूर मात्रा में पाया जाता है, लेकिन जो लोग शाकाहारी हैं, जो मछली का सेवन नहीं करते हैं, उनके लिए अलसी ओमेगा थ्री पाने का बेहतर विकल्प है, क्योंकि अलसी में ओमेगा थ्री पाया जाता है। अलसी में मौजूद लाइगन नामक तत्व आंतों में सक्रिय होकर ऐसे तत्वों का निर्माण करता है जो फीमेल हार्मोन के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है। अगर आप सर्दियों में नियमित रूप से अलसी या फिर अलसी के लड्डू का सेवन करेंगे तो आप खुद को कई बीमारियों से बचाकर रख सकते हैं और अगर आप स्वस्थ रहते हैं तो इससे आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा शुरुआत में मैंने इस ठंडियों के मौसम में पर्याप्त मात्रा में जो है अलसी के लड्डू बनाए हैं, मैंने आपको दिखाया भी। अगर आपको लगता है कि अलसी के लड्डू खाना है तो आप जरूर मेरे घर आइए, आपको मैं अलसी के लड्डू खिलाऊँगा, क्योंकि मेरी पत्नी को जो है कमर दर्द रहती है। इस चीज को देखते हुए मैंने अलसी के जो है लड्डू बना रखे हैं और अलसी के लड्डू का सेवन करने से कमर दर्द में राहत मिलेगी। ये निश्चित रूप से मैं कह सकता हूं कि अलसी बहुत ही फायदेमंद है। तो आशा करता हूं कि आप भी जल्द ही जो है इस ठंडी के मौसम में चूकिए नहीं और बाजार जाइए, आज ही इंग्रेडिएंट को खरीद करके लाइए और अपने लिए एक स्वादिष्ट बढ़िया सा जो है अलसी का लड्डू बनाइए, देसी घी के साथ खाइए और दोस्तों को खिलाइए। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और संपन्न रहिए। धन्यवाद। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।